जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. और आज बात राजस्थान के होमगार्ड्स के रोजगार से जुड़ी हुई है।
Sadhguru Designer Wedding Collection, handpicked fabrics and premium brands. Sadhguru Store, Nagina Bagh, Ajmer.
राजस्थान सरकार होमगार्ड्स को रोजगार देने के बजाय छीनने में लगी है और इस बात की गवाही दे रहे हैं ये आंकड़े। प्रदेश में सत्ताईस हजार होमगार्ड्स में से 15,500 को ड्यूटी ही नहीं मिल रही। वहीं अब 2,250 होमगार्ड और बेरोजगार हो गए हैं। इधर दूसरी ओर सरकार ढाई हजार नए होमगार्ड्स नामांकित करने जा रही है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि जब सरकार पुराने जवानों को ही रोजगार नहीं दे पा रही है तो इस नई भर्ती का क्या तुक है। राज्य में ढाई हजार होमगार्ड स्वयंसेवकों के नामांकन के लिए विज्ञप्ति जारी की गई है। होमगार्ड्स के लिए अभ्यर्थी 7 अप्रैल से 6 मई तक आवेदन कर सकेंगे। वहीं दूसरी ओर प्रदेश में वर्तमान में करीब सत्ताईस हजार से अधिक होमगार्ड स्वयंसेवक पंजीकृत हैं। इनमें से फिलहाल बारह हजार तिरपन को ही रोजगार मिला हुआ है। शेष पंद्रह हजार से ज्यादा होमगार्ड स्वयंसेवक फिलहाल बेरोजगार बैठे हुए हैं। ऐसे में एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या इन नए पंजीकृत किए जाने वाले होमगार्ड स्वयंसेवकों को भी रोजगार मिलेगा और इसकी क्या गारंटी है। दरअसल पिछली बीजेपी सरकार में तत्कालीन गृह मंत्री गुलाबचंद कटारिया ने ढाई हजार होमगार्ड स्वयंसेवकों की भर्ती की घोषणा की थी। बाद में आदेश के लिए मामला विभाग पहुंचा तो पता चला कि पहले से पंजीकृत को ही रोजगार नहीं मिला है। ऐसे में नए होमगार्ड भर्ती करने का फायदा नहीं है। लिहाजा फिर विभाग से ढाई हजार होमगार्ड्स को रोजगार दिलाने की बात पर फाइल चली। इस पर इस बीच सरकार बदल गई और मामला ठंडे बस्ते में चला गया। फिर कांग्रेस सरकार आई तो पिछले बजट में होमगार्ड मंत्री भजनलाल जाटव ने फिर ढाई हजार होमगार्ड स्वयंसेवकों की भर्ती की घोषणा कर दी। इस घोषणा के क्रम में ही यह विज्ञप्ति भी जारी की गई थी। इधर पहले से लगे 2250 होमगार्ड को हटा दिया गया। प्रदेश में सरकार ने पिछले दिनों 2250 होमगार्ड की ड्यूटी को 29 फरवरी 2020 तक के लिए मंजूरी दी थी। वहीं जयपुर जोधपुर कमिश्नरेट के लिए 1000 होमगार्ड की यात्री गश्त यातायात के लिए 31 मार्च 2020 तक की मंजूरी दी गई थी। इस दौरान 2250 होमगार्ड की ड्यूटी आगे बढ़ाने के लिए फाइल वित्त विभाग भेजी गई थी तो उसे इनकार कर दिया गया था। ऐसे में एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या वाकई सरकार नए रोजगार देना चाहती है या सिर्फ कागजों में बेरोजगारों को जोड़कर रोजगार के लिए तरसाना चाहती है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें।